हेलो दोस्तों, जय जगन्नाथ। मेरा चैनल इंडस्ट्रियल मैकेनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं 350 कूलर का जो 350 किलन होता है उसका जो कूलर का ऑल पार्ट्स का मेजरमेंट के बारे में, यानी कि उसका tyre, supporter, girth gear, pinion और उसका कितना लेंथ है, pneumatic cylinder, ऑल पार्ट्स का मेजरमेंट इस वीडियो में हमको बताने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले हम 350 का जो किलन होता है उसका पार्ट वन करके उसका सब मेजरमेंट आपको इस वीडियो में हम डाले हैं, उसको जाके एक बार देख लीजिएगा। सेकंड पार्ट में ये देखिए जो कूलर का सब फुल डिटेल्स इसमें हम दिए हैं। देखिए जो कूलर होता है, कूलर का जो लेंथ हो गया 44 मीटर का, उसका 350 किलो का जो कूलर होता है 44 मीटर का होता है। और कूलर का जो आईडी होता है वो 3250 mm का होता है, यानी तीन हज़ार दो सौ पचास एम का होता है। और कूलर का जो आईडी होता है वो आपको बत्तीस सौ एम एम का होता है। और कूलर का जो सेल होता है ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव एम का होता है, यानी कि कहाँ कहाँ पर आपको ट्वेंटी रहता है और ट्वेंटी फाइव आपका रहता है। दोस्तों, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरा चैनल में नया है तो चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपका पास पहुंच सके। डेली डेली हम field related video, mechanical video इस चैनल में डेली अपलोड करते रहते हैं। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, उसको अंत देखिएगा, क्योंकि जो चीज़ हम छोड़ रहे हैं बहुत इंटरव्यू के लिए आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। आप उसको स्किप मत करके उसको जो वीडियो को अंत देखिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है आप हमको कमेंट के माध्यम से भी बता पाएंगे, हम आपको हर चीज़ बोलने का कोशिश करेंगे। दोस्तों, नेक्स्ट हम जानेंगे 350 का जो कूलर होता है उसका girth gear का ऑल डिटेल्स। इसका जो girth gear होता है वो आपको जो इसमें pinion एक रहता है, इसका जो girth gear के पास को जो सेल होता है यानी cell thickness in girth gear वहाँ पर का ट्वेंटी फाइव एम का रहता है। और girth gear का जो ओडी होता है वो four thousand seven hundred twenty M M का होता है, यानी चार हज़ार सात सौ बीस एम एम का होता है। और पिच डायमीटर यानी जो girth gear का जो टीथ का पीछे से जो पिच डायमीटर होता है वो four thousand six hundred forty M M का होता है, यानी चार हज़ार छः सौ चालीस एम एम का होता है। नंबर ऑफ टीथ यानी जो इसमें टीथ कितना रहता है ना एक सौ सोलह इसका टीथ रहता है। और जो गियर का जो मॉड्यूल रहता है यानी girth gear का जो मॉड्यूल होता है वो आपको कितना होता है ना फोर्टी एम एम का होता है। इस चीज़ को आपको बहुत ध्यान से रखना है और याद रखना है, ठीक है दोस्तों। और नेक्स्ट ये देखिए जो कूलर का जो pinion, जो pinion का बारे में हम जानेंगे तो नंबर ऑफ pinion इसमें कितना रहता है ना एक रहता है। जिसमें देखिए कि आप जो आपका जो किलन होता है उसमें आपको दो pinion रहता है, लेकिन कूलर में आपको एक रहता है। और pinion का ओडी कितना होता है सेवन हंड्रेड सिक्सटी एम एम यानी सात सौ साठ एम एम का रहता है। और इसमें जो पिच डायमीटर होता है सिक्स हंड्रेड एटी एम एम का होता है, यानी छः सौ अस्सी एम का होता है। और इसमें भी गियर मॉड्यूल कितना रहता है वो फोर्टी एम एम, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ टीथ रहता है सत्रह, उसमें एक सौ सोलह रहता है और इसका जो टीथ होता है वो आपको सत्रह रहता है।
pinion का जो bearing number होता है two four one five two double C W double three, इसका जो bearing number रहता है, इस चीज़ को आपको याद रखना है क्योंकि ये आपको इंटरव्यू में पूछा जाता है। नेक्स्ट हम जानेंगे 350 का कूलर का tyre के बारे में। जो tyre होता है इसमें देखिए नंबर ऑफ tyre दो होता है। किलन में कितना ना तीन tyre वाला में तीन रहता है और चार tyre वाला में चार रहता है, लेकिन इसमें आपको दो tyre रहता है, ठीक है। इसका जो ओडी होता है ये three thousand seven hundred sixty M M का है, यानी तीन हज़ार सात सौ साठ एम एम का जो tyre का ओडी रहता है, ठीक है। और इसमें जो इसका जो विड्थ होता है वो तीन सौ अस्सी एम एम का इसका विड्थ होता है। और इसका जो मेटल होता है वो आपको हंड्रेड ना आपका जो किलन जैसे जी एच ट्वेंटी का इसका आपका मेटल होता है। ये होता है आपका जो आपका 350 कूलर का बारे में। दोस्तों नेक्स्ट हम जानेंगे 350 कूलर का सीएमडी और सीएडी का डिटेल्स। तो सीएमडी, सीएमडी क्या हो गया ना, सीएमडी यानी कि cooler main drive, CAD cooler auxiliary drive. मेरा चैनल में जो शॉर्ट नेम होता है कि आपका जो डीआरआई साइड का जितना भी शॉर्ट नेम है आपका सेवेंटी यानी सत्तर जो शॉर्ट नेम है हम मेरा चैनल में हम छोड़े हैं, आप उसको जाके एक बार देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको एक बार उसको देख लीजिएगा। देखिए कूलर का जो सीएमडी यहाँ पर लगा है आपको एलिकन का लगा है, दूसरा प्लांट में दूसरा कंपनी का लग सकता है, यहाँ पर आपका एलिकन का लगा है। और कूलर का जो मोटर इसमें है आपको 90 एम का यानी 90 किलोवाट का इसमें आपको मोटर लगा है। मोटर का जो रेटेड स्पीड होता है nine hundred nine three R P M का है, यानी नौ सौ तिरानवे आरपीएम इसमें होता है। और सीएमडी का जो गियर बॉक्स होता है उसका रेशियो क्या होता है 160 बाई वन यानी 160 बाई वन उसका दो रेशियो होता है। इसमें जो गियर है यानी जो सीएमडी का जो गियर होता है इसमें आपको एस पी थ्री ट्वेंटी का है। देखिए कौन जो भी गियर बॉक्स होता है वो कंपनी आपको रेफर करता है किसमें कौन सा ऑयल डालना है। तो जो एलिकन का गियर बॉक्स होता है उसमें आपको थ्री ट्वेंटी का ऑयल लगता है। नेक्स्ट हम जानेंगे, पहले हम जाने सीएमडी के बारे में यानी कूलर मेन ड्राइव के बारे में। अब नेक्स्ट ये देखिए सीएडी यानी कूलर ऑक्सिलरी ड्राइव के बारे में जानेंगे। जो कूलर का सीएडी यहाँ पर भी है एलिकन का आपका लगा है जो गियर बॉक्स। और जो सीएडी का यानी कूलर ऑक्सिलरी ड्राइव का जो मोटर होता है वो 11 किलोवाट का लगा है, यानी कि 11 किलोवाट का लगा है। और इसके रेटेड स्पीड क्या होता है 965 आरपीएम, इसमें नौ सौ पैंसठ का आरपीएम इसमें है। और सीएडी का जो गियर बॉक्स होता है, गियर बॉक्स का जो रेशियो होता है 35 बाई वन, इसका जो रेशियो होता है पैंतीस बाई वन का इसमें रेशियो है, ठीक है। और रेटेड पावर इसमें कितना होता है ना 28 किलोवाट का, इसमें जो आपका जो सीएडी का आपका रोटेड पावर ये होता है 28 किलोवाट का।
दोस्तों नेक्स्ट हम जानेंगे 350 का जो सपोर्ट का बारे में, ठीक है। इसका जो सपोर्टर ये होता है नंबर ऑफ सपोर्टर, यानी कि सपोर्टर उसमें कितना रहता है ना चार, यानी सपोर्टर इसमें चार सपोर्टर इसमें आपको रहता है। और इसका डायमीटर जो होता है 800 एम एम का इसका डायमीटर रहता है, यानी ओडी होता है। और इसका विड्थ कितना होता है 420 एम एम, यानी 420 एम एम का इसका चौड़ाई विड्थ होता है इसका 420 एम एम का। और इसका जो मेटल होता है जी एच ट्वेंटी फाइव का होता है। तो tyre का जी एच ट्वेंटी था, इसमें ट्वेंटी फाइव का रहता है। इसका मतलब है tyre से इसका मेटल थोड़ा हार्ड, मतलब थोड़ा सॉफ्ट रहता है और tyre का मेटल थोड़ा हार्ड रहता है। इस चीज़ को आपको ध्यान से रखना है। और इसका जो bearing number हो गया कूलर का, जो सपोर्टर का bearing number ये हो गया two four one six five E C A W double three, इसका bearing number. इसको आपको नोट करके रखना है, इसको आपको इंटरव्यू में पूछा जाता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए 350 कूलर का जो thrust roller, यानी जो किलन को आपको कूलर को अप और डाउन मूवमेंट करने में रोकता है, उसको thrust roller का काम रहता है। उसमें आपको दो लगता है, नंबर ऑफ thrust roller इसमें दो है, एक आपको अप तरफ रहता है, एक आपको डाउन तरफ रहता है, दो रहता है। और thrust roller का जो ओडी होता है 555 यानी 550 एम एम का इसका ओडी होता है। और इसका विड्थ यानी चौड़ाई, चौड़ाई 75 यानी 75 एम एम का उसका चौड़ा रहता है। और इसका bearing number होता है 32230 यानी बत्तीस दो सौ तीस का इसका bearing number होता है, किसका, thrust roller का। दोस्तों नेक्स्ट हम जानेंगे कूलर का जो pneumatic cylinder होता है, pneumatic cylinder होता है उसका details, उसका बारे में हम आपको बताएंगे। तो नंबर ऑफ pneumatic cylinder कितना होता है, इनलेट और आउटलेट मिला के 10-10 करके 20 रहता है, यानी इनलेट में 10 तो आउटलेट में 10 रहता है। कहाँ कहाँ पर भी 9 9 को भी रहता है, यहाँ पर आपको 10-10 का लगा रहता है। तो सिलेंडर का जो स्ट्रोक होता है 250 एमएम का, यानी 250 एमएम का इसका सिलेंडर का जो स्ट्रोक रहता है। और जो सिलेंडर का ओडी होता है वो आपको 160 एमएम का इसका ओडी होता है। और सिलेंडर का जो आईडी होता है वो आपको 150 एमएम का इसका आईडी होता है। और सिलेंडर का जो रॉड, जो सिलेंडर इसमें जो रॉड रहता है वो रॉड हो गया आपको 36 एमएम का इसमें आपको रॉड होता है, ठीक है दोस्तों। ये हो, ये देखिए आपको जो pneumatic cylinder का बारे में हम आपको बताएं।
दोस्तों आज हम आपको बताएं 350 का कूलर का full details ऑल मेजरमेंट। इसका आगे हम 350 किलन का पार्ट वन करके आपको मेजरमेंट्स और का भेजे थे, और इसका बारे इसका बाद हम नेक्स्ट अभी डालेंगे आपका 350 कूलर का भी जो किलन होता है उसका पार्ट टू करके छोड़ेंगे। जो पार्ट्स का मेजरमेंट नहीं छोड़े हैं उसमें आपको छोड़ेंगे। तो आज दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। ऐसे फील्ड वीडियो मैकेनिकल वीडियो हम डेली अपलोड करते रहते हैं, आप उसको देखिए। फिर हम नेक्स्ट वीडियो डालेंगे, तब तक रहते हैं। नमस्ते, जय जगन्नाथ।